नमस्कार दोस्तों, namaste english में आपका स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से हम आपके लिए लाए हैं daily life वाक्य और आज का हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रॉनिक परचेज यानी इलेक्ट्रॉनिक सामान की खरीदारी से रिलेटेड sentences. दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक सामान की खरीदारी से रिलेटेड आमतौर पर कई तरह के सेंटेंस हम बोलते हैं। ज़्यादातर लोग यह सेंटेंस English में कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं। जैसे अगर आपको कहना हो इस दिवाली पर मैं अपने भाई के लिए एक लैपटॉप खरीदूंगा, तो इसे आप English में कैसे कहेंगे? क्या दोस्तों अगर आपको कहना हो मैं लैपटॉप ऑनलाइन खरीदना चाहता हूं, तो इसकी English क्या होगी? या दोस्तों अगर आपको कहना हो मैं ऑनलाइन सेल का इंतज़ार कर रहा हूं, तो इसकी English क्या होगी? या दोस्तों अगर आपको कहना हो मुझे ऑनलाइन सामान खरीदना पसंद है, तो इसकी English क्या होगी? दोस्तों ज़्यादातर लोग ऐसे सेंटेंस नहीं बना पाते हैं, यही हम आज के लेसन में लाए हैं। तो चलते हैं आज के लेसन की ओर। अगर आपने कहा इस दिवाली पर, दोस्तों इस दिवाली पर की English होगी ऑन दिस दिवाली। इस दिवाली पर की English होगी ऑन दिस दिवाली। मैं, मैं खरीदूंगा, मैं लैपटॉप खरीदूंगा, तो उसकी English होगी आई विल बाय लैपटॉप। मैं लैपटॉप खरीदूंगा भाई के लिए, सो उसकी English होगी I will buy laptop for my brother. दोस्तों ऑन दिस दिवाली का मतलब है इस दिवाली पर, आई विल बाय का मतलब होगा मैं खरीदूंगा, मैं खरीदूंगा की English होगी आई विल बाय। मैं खरीदूंगा laptop, I will buy laptop for my brother. For my brother का मतलब है अपने भाई के लिए, तो मैं अपने भाई के लिए लैपटॉप खरीदूंगा, English होगी I will buy laptop for my brother. ऐसे ही दोस्तों अगर आपने कहा मैं लैपटॉप ऑनलाइन खरीदना चाहता हूं, तो इसकी English होगी आई। दोस्तों अगर आपने कहा मैं ऑनलाइन लैपटॉप खरीदना चाहता हूं, तो उसकी English होगी I want to buy laptop online. दोस्तों आई का मतलब होगा मैं, वांट टू का मतलब होता है चाहना, मैं चाहता हूं की English होगी आई, आई वांट टू। मैं खरीदना चाहता हूं, दोस्तों खरीदने को हम लोग बाय कहते हैं। आई वांट टू बाय यानी मैं खरीदना चाहता हूं लैपटॉप ऑनलाइन, यानी मैं ऑनलाइन लैपटॉप खरीदना चाहता हूं, तो इसकी English होगी I want to buy laptop online.
ओके, नेक्स्ट सेंटेंस, अगर आपने कहा मैं ऑनलाइन सेल का इंतज़ार कर रहा हूं, तो आप कहेंगे मैं इंतज़ार कर रहा हूं, तो ये काम कंटिन्यू सेंटेंस है, तो ये बनेगा आई एम वेटिंग, मैं इंतज़ार कर रहा हूं सेल का, तो English होगी I am waiting for online sale. मैं ऑनलाइन सेल का इंतज़ार कर रहा हूं, I am waiting for online sale. यहाँ आई का मतलब होगा मैं, एम का मतलब है मैं, आई के लिए एम यूज करते हैं हेल्पिंग वर्ब, वेटिंग यानी इंतज़ार करना, मैं इंतज़ार कर रहा हूं, I am waiting, मैं इंतज़ार कर रहा हूं ऑनलाइन सेल का। तो ऑनलाइन सेल का या ऑनलाइन सेल के लिए, तो उसकी English होगी for online sale. I am waiting for online sale, यानी मैं ऑनलाइन सेल का इंतज़ार कर रहा हूं। और ऐसे ही अगर आपने कहा मुझे ऑनलाइन सामान खरीदना पसंद है, तो ऐसे में आप कहेंगे I, I like to buy, I like to buy online product या I like to buy product online. अगर आपने कहा I like to buy product online, तो इसका मतलब है आई मतलब मुझे, लाइक का मीन्स है पसंद होना, I like यानी मुझे पसंद है, टू बाय यानी खरीदना, टू बाय प्रोडक्ट यानी सामान खरीदना, ऑनलाइन यानी मुझे ऑनलाइन सामान खरीदना पसंद है। सो दोस्तों इस तरह से सेंटेंस बनते हैं। I hope you learn it. If you really like this session then please like and subscribe Namaste English. I will see you in next session. Till then take care.